Welcome to my channel Happy Students. आज के इस वीडियो में हम jac board class 12 के economics के कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर देखेंगे जो आपके Term 1 के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है, उत्पादन संभावना वक्र किस ओर ढालू होता है। इसके चार ऑप्शंस आपको नीचे दिए गए हैं, इनमें से जो सही उत्तर है वो हो जाएगा आपका नीचे से दाईं ओर। ठीक है, नीचे से दाईं ओर हो जाएगा इसका सही उत्तर। उत्पादन संभावना वक्र नीचे से दाईं ओर ढालू होता है। दूसरा क्वेश्चन, यदि उत्पादन संभावना वक्र मूल बिंदु के नतोदर है तो सीमांत अवसर लागत होगी बढ़ी हुई, घटी हुई, परिवर्तनशील, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बढ़ी हुई। तो सीमांत अवसर जो लागत है वो आपका बढ़ी हुई रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि सीमांत अवसर लागत स्थिर है तो उत्पादन संभावना वक्र एक सरल रेखा है। ठीक है, अगर सीमांत अवसर लागत स्थिर है तो उत्पादन संभावना वक्र कैसा रहेगा, एक सरल रेखा रहेगा। चौथा क्वेश्चन, उत्पादन के कितने साधन है? तो उत्पादन कितने साधन आपको पता ही होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा चार। पांचवा क्वेश्चन, संसाधनों की किफ़ायत से क्या अभिप्राय है? तो संसाधनों की किफ़ायत से आपका अभिप्राय संसाधनों का बुद्धिमत्ता से प्रयोग करना है। ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, छह नंबर, दुर्लभता से क्या अभिप्राय है? दुर्लभता से अभिप्राय मांग की अपेक्षा साधनों में कमी है। ठीक है, मांग बाजार में बहुत रहेगा लेकिन अगर साधन कम है तो उसी को दुर्लभता कहा जाता है, यानी मांग तो है लेकिन यहाँ पर साधन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विकास का अर्थव्यवस्था किसका अध्ययन करता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा संसाधनों के विकास का। ठीक है, आठवां क्वेश्चन जो है वो है, समाजवादी अर्थव्यवस्था में उत्पादन के साधनों पर नियंत्रण रहता है, किसका नियंत्रण रहता है? तो इसका हो जाएगा सरकार का। ठीक है, समाजवादी में सरकार का नियंत्रण रहता है अर्थव्यवस्था में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस पर आर्थिक समस्याओं का ढांचा खड़ा है? सीमित साधन, असीमित आवश्यकताएं, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ए और बी दोनों। ठीक है, सीमित साधन और असीमित आवश्यकताएं के आधार पर ही आर्थिक समस्याओं का ढांचा खड़ा हुआ है। दस नंबर जो क्वेश्चन है वो है आपका, आर्थिक क्रियाओं के निम्न में से कौन से प्रकार है? उपभोग, उत्पादन, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो इसका भी राइट आंसर ए और बी दोनों हो जाएगा, क्योंकि आर्थिक क्रियाओं का जितना उदाहरण दिया गया उस उपभोग और उत्पादन उन आर्थिक क्रियाओं के अंतर्गत ही आता है।
ये थे दस इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन economics के चैप्टर वन से रिलेटेड। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। साथ ही अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और आप हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं अधिक जानकारी के लिए। धन्यवाद।